दोस्तों, आज हम शेयर कर रहे हैं अरबी के पत्तों की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी की रेसिपी। बनाने का तरीका बहुत ही आसान है और टेस्टी इतना कि इसके आगे आपको नॉनवेज पनीर भी फीकी लगेगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। और हाँ, रेसिपी जरा भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो इसके लिए हमने यहाँ पर छः से सात arbi ke patte ली है। इनको पानी से अच्छे से धुल लिया है और पत्तों के बीच के नसों को काटकर अलग कर ली है। अभी हम इन्हें साइड में रख देते हैं। अब मिक्सिंग बाउल में हम ले रहे हैं आधा कप बेसन। इसमें हम डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच अमचूर पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। और अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इनका एक गाढ़ा सा घोल तैयार कर लेंगे। और मिलाने के बाद तीन से चार मिनट तक फेंट लीजिएगा तो पकौड़ियाँ सॉफ्ट बनेंगी। और इस तरह का गाढ़ा घोल तैयार कर लीजिएगा। अब एक अरवी का पत्ता लेंगे, इसे इस तरह से रखेंगे जिससे डार्क ग्रीन वाला हिस्सा नीचे की तरफ रहे और लाइट ग्रीन वाला हिस्सा ऊपर की तरफ। अब इसके ऊपर हम ये एक से दो चम्मच बेसन का घोल डालेंगे और इसे पत्ते के ऊपर बराबर से फैला लेंगे। किनारे की तरफ एक एक इंच छोड़कर फैलाइएगा और इसे इस तरह से फोल्ड कर लीजिएगा। जैसे हम पत्तों के पकौड़े बनाते हैं ना, फोल्ड करके, सेम उसी तरह से किनारे की तरफ से चिपका लीजिएगा और इस तरह का रोल बनाकर तैयार कर लीजिएगा। इस तरह से हमने कुछ रोल बनाकर तैयार कर ली है। अब हमने गैस पर कढ़ाई रखी है, इसमें हम डाल रहे हैं तीन बड़े चम्मच तेल। तेल गरम हो गया है तो इसमें हम ये पत्तों के रोल डाल देंगे और इनको मीडियम आंच पर फ्राई कर लेंगे। एक तरफ से सिकने के बाद हम इनको दूसरी तरफ पलट लेंगे और दूसरे तरफ से भी दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं बेसन फूटा हुआ है तो ये बहुत अच्छे से फूल गए हैं। तो अब हम इनको निकालेंगे। और दोस्तों, अगर आप चाहें तो इन्हें स्टीम करके भी ले सकते हैं। फ्राई करके लेने से सब्जी का टेस्ट बढ़ जाता है। इस तरह से हमने सारे रोल को फ्राई कर ली है। अब इसी तेल में हम डाल रहे हैं एक बड़ी इलायची, एक इंच दालचीनी के टुकड़े और एक छोटा चम्मच जीरा, दो चुटकी हींग डाल देंगे और जीरा चटक जाने पर हम इसमें प्याज डाल देंगे। यहाँ पर हमने एक प्याज को बारीक काट कर ले ली है। इनको हल्का भून लेंगे और हल्का भून जाने पर हम इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और इनको भी थोड़ी देर भून लेंगे जिससे कि इनका कच्चा फ्लेवर निकल जाए। और एक से दो मिनट भुनने के बाद हम इसमें टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। यहाँ पर हमने दो टमाटरों को पीस कर ले ली है। इनको प्याज के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट तक भून लेंगे।
और दो मिनट भुनने के बाद इसमें हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी और एक छोटा चम्मच नमक। इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और कवर करके थोड़ी देर पका लेंगे। बीच बीच में एक दो बार चला लीजिएगा जिससे कि मसाले जले नहीं। और तीन से चार मिनट पकाने के बाद देखिए मसालों से ऑयल सेपरेट हो गया है, मसाले अच्छे से भुन गए हैं। तो अब हम इसमें पानी डाल देंगे। यहाँ पर हमने एक गिलास पानी ली है। आप अपने हिसाब से लीजिएगा जितनी गाढ़ी या पतली ग्रेवी आपको पसंद हो। इनको अच्छे से मिला लेंगे और ग्रेवी में उबाल आने देंगे। इधर ये पकौड़े भी ठंडे हो गए हैं। आप चाहें तो इन्हें ऐसे भी डाल सकते हैं। मैं इनके दो भाग कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से छोटे बड़े पीसेज में काट सकते हैं। और देखिए ये कितने जालीदार बने हैं। इस तरह से मसाले इनके अंदर तक चले जाते हैं और ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। इधर ग्रेवी में उबाल आ गया है तो अब हम इसमें ये पीसेज डाल देंगे। और दोस्तों इन पकौड़ों को आप ऐसे भी खाएंगे ना तो ये बहुत टेस्टी लगते हैं। आधा छोटा चम्मच हम इसमें गरम मसाला पाउडर डालेंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे और ढक्कन लगाकर चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे, जिससे मसालों का फ्लेवर पकौड़ों में आ जाए। और पाँच मिनट बाद देखिए ये हमारी सब्जी बनकर तैयार हो गई है। इनको आप रोटी, पराठे, चावल किसी भी चीज़ के साथ सर्व करिए। ये पनीर जैसे सॉफ्ट बनते हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो दोस्तों एक बार इस रेसिपी को ज़रूर बनाकर देखिएगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी और पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।